हर हर महादेव। दोस्तों, शिवलिंग पर चढ़ाया गया प्रसाद सामान्यतः नहीं खाया जाता क्योंकि इसका धार्मिक और आध्यात्मिक महत्व है। इसके पीछे कुछ प्रमुख कारण हैं। एक, पूजा का अर्पण। शिवलिंग पर चढ़ाया गया प्रसाद भगवान शिव को समर्पित किया जाता है। इसे खाने का अर्थ है उस प्रसाद को भगवान से वापस लेना, जो अनुचित माना जाता है। दो, शुद्धता और पवित्रता। शिवलिंग पर चढ़ाए गए प्रसाद को पवित्र और शुद्ध माना जाता है। इसे केवल भगवान के लिए समर्पित किया जाता है और इसे खाने से उसकी पवित्रता भंग हो सकती है। तीन, धार्मिक मान्यता। कई धार्मिक मान्यताओं के अनुसार शिवलिंग पर चढ़ाए गए पदार्थों को ग्रहण करना अशुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि इससे नकारात्मक ऊर्जा या प्रभाव उत्पन्न हो सकते हैं। चार, सांकेतिक अर्थ। शिवलिंग पर जल, दूध, दही, बेलपत्र और अन्य पदार्थ अर्पित किए जाते हैं, जो भगवान शिव की उपासना का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। इन्हें खाने से पूजा का सही अर्थ और महत्व कम हो सकता है। हालांकि यह ध्यान रखना चाहिए कि ये मान्यताएं और प्रथाएं विभिन्न समाजों और परंपराओं में भिन्न हो सकती हैं। हर व्यक्ति की अपनी धार्मिक आस्थाएं और मान्यताएं होती हैं और उनके अनुसार वे इन नियमों का पालन करते हैं।